हलो गाइज वेलकम बेक टो नाथर वीडियो मैं हूँ जाहिद और आप देखरें जरी एक्षन तो गाइज आज इस वीडियो पर रेक्षन करेंगे वह बहुत ही जबरतस्त होने वाली है और बहुत ही मज़ा आने वाला कि कि यह वीडियो है डकी भाई की और बहुत ही घजब तरीके से इनो ना इस बार इनको बहुत घजब शांदार एक रोस्त मारा है और बहुत मजाएगा इसको देखने पर और इनका जो टाइटल है वह है तार्क साइट पाकिस्तानी टिक टॉक दकीट मस्त बी स्टॉप सो पहल है कि मैं एक स्लेबिटी हूँ तो मुझे लगने से पहले मेरा बायो डेटा पुछेगा यह खुश फैमी इन्हें टिक टॉक इंस्टॉल करने के बाद से शुरू हो जाती है कॉंटेंट के चक्कर में वाली फिलिंग देने वालों की ही बात करेंगे हम ऐसे लोगों को मेरी जान बारिश में बारिश में वाड देने आया था यार आपको पियार किया है यार हमने करते महबत इंसे शॉपोट करेंगे लेकिन महबत हुए होती है सर महबत दो जगह से चल्ति है ऐसे महबत भいきार्प जी बाद में आते हैं опас ने आल्यान आ blते हु फिर तुम टिक टॉक स्टार एलेकसिब भटी से जो आजकल पाकिस्तानी टिक टॉक के ट्रेंडिंग बॉई हैं दमाग तो मेरा ये सोच के खराब हो रहा है कि बॉइस टॉलेट जाता होगा या गल्स टॉयलेट उसको छोड़ो मुझे तब इसकी कैटेगरी समझ नहीं आरी टिक टाकर्स का एम होता है कि वह एक्टर बन पाएंगे, एक्टरसस बन पाएंगी, माडल बन पाएंगे, स्टार बन पाएंगे, लिकिन ऐसे लोग होते हैं जिन्हें बॉइस इंडस्ट्री में चिखे मानने की जॉब मिलती है पर वहाँ भी इनकी मजीद खौईशात आया थ लेकिन इसके आने के बाद वहाँ पे बच्चियों की या पुंडरों की भी कमी हो गई है पंजाब कॉलिंग की स्टूडेंट से मैं सरफ यह कहना चाहूंगा कि अपने अंडर्वियर की तदार डबल कर लो नी तो इन भाई साब की बाग्ठरू में नियत खराब हो या तो क मैं तो कहता है इसके मूँपे कपरा डाल दिया जाए तो यह सनी लियोनी से कम चीज नहीं है और फिर यह लोग कहते हैं हमारी रिस्पेक्ट करो हमें इज़त दो ऐसे लोगों का मोट होता है टांगे उठाओ हाथ नहीं आई लव यू मेरी बहुत नाजुक सूरते हाल है एसी चुटिया और सस्ती लिप सिंग कॉमेडी से बेतर है बंदा है बुल बुले देख ले लेकिन टिक टॉक की ना एक ही अच्छी बात है कि जब से टिक टॉक आया तो यह जितनी भी टेक्निकल डिफिकल्टी और फॉल्टी लड़के सामने आ रहे हैं मुझे तो यह समझनी आती कि नाधरा और अधार कार्ड वाले इनको अपने आईडी कार्ड पे मेल लिखने की इजादत कैसे देते हैं यार इससे अच्छी बनना मैं रात को सोते वक्त करवाट बदल के हिला लेता हूं और फिर यह लोग कहते हैं कि हमें एक वीडियो बनाने में चार-चार गंटे लाग जाते हैं इसके बिहाइंड दा सीन देखना जरा आसपास अवाम भी सोच ही होगी है कोई सा मरीज किस हस्पताल से भाग गया भाई मतलब कोई बची शची ऐसे करे तो समझ में भी आता है यार इधर बजूरग लोग भी आये हैं आजकल टिक टॉक पे लेकिन वो बंदा जिसके खुद के घर वाले इससे डड़ते हैं कि कहीं हमारा फ्रिज ना खाली कर दे जिसको बैटने के लिए दो कुरसियां चाहिए होती हैं उनका जरा टिक टॉक कॉंटेंट देखो यार मैं हूं मोली चुम्हा आज मैं बताओंगा आपको बच्ची पिसाने का तरीका और कॉपी में से लेया होँए इनकी खुद की भीवी मुड़ के देख ले बड़ी बात है, ऐसे लोग बच्ची फसाने के तरीके बता रहे होते हैं, जिनकी दूसरों ने बच्पन में इतनी फाड़ी होती है के अंदर हिंटों का घर बन सकते हैं पूरा जिन लोग नहीं पता कि हमारी गवर्मेंट जो है, पबजी बैंड करने लगी वी है, तो उसमें मैं कुछ अलफाज कहना चाहूंगा, किस फुटिय का आइडिया है कि हमारे बच्चों में एग्रेशन हा गया है, तो पबजी बैंड कर दीनी चाहिए यही से तुम लोग इनकी गेमिंग नॉलिज का अंदादा लगा सकते हो, ग्राफिक्स ऐसे हैं कि बच्चे इसकी तरफ मयाल होते हैं, पैंड मा, जोड़ा दी एक्स्प्लोडर के जादे बितर ग्राफिक्स है पबजी मुबाइल से, इन्होंने बैटल फील्ड और रेडड जैसी गेम्स देखी हैं नि, और पबजी मुबाइल के ग्राफिक्स अच्छे होगे, बच्चे मयाल हो रहे हैं, पुतर कभी वार्जोन खेल के देखो, पता लगे ग्राफिक्स होते क्या हैं बई, बाप बच्चे को मारता हो, कूल में टीचर डंडे मारता हो, सुसाइटी क बच्चा पैलाइदा, बाहर दोस्त उसको जलील करते हो, बस बच्चा पैदा करके भैंक तो यह चीज़े नेगेटिव इंपैंक नहीं करते हैं, लिकर एक मुबाइल गेम्स जरूर करती है, ति वजह से वो अपनी पढ़ाई पर, अपनी सोशल रिलेशन पर, अपने बरतराण नहीं रखताए जैसपे तोर पोचा पैस पर दोर तोर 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 दोर और असम अपनी सेज़े ने प्रूर जिए ने पर तोर पेस पर दोर तो आता क्या है बई पावर इंजर्एंच की नालके लॉपब मुँ में दे लेते हैं कि ये लो हमारा ना सीजन जब क एक चीज़ है, PUBG Mobile की विरसे जितने यंग बचों का करियर बनें, यंग streamers का, professional competitive players का, इनका पूरा करियर ही एक गेम पर बेस करता है, और मैं ये भी बताना चाता हूँ कि यही teenagers किसी hard working, 4 GPA top notch university से पढ़ के आने वाले से ज्यादा कमा रहे हैं, और उनसे ज्यादा इज़त भी है और मैंने भी पैसे कमाई हैं भई, PUBG से, खुद government कहती है, बाहर से dollar ले कि आ हो, अब जब dollar ले कि आ रहे हैं, तो PUBG ban कर दो, वा भई, TikTok पे वापस आओ यार fan, ये एक और बार देखते है, सस्ते नश्य के side effect पर किसे ने वीडियो बनानी ही हो ना, तो यार ये वीडियो बीच में लाजमी फिट करना है, बेटा जी बंदी खराब हो, तो कोई अमीर बच्चा फसाओ, खिदमत ये करवाओ, आइफून लो, लूटो, उठवाओ, काटो और मौज लाओ, ऐसी वीडियो बनाने की बाद तुम लोगो धूम तरीका आमिर खान के फुपी का शीदा खोतियां वाला भी मूना लगाए, ऐसी बंदियां होते हैं जिनको ये नहीं पंद होता कि इनकी बर्दे कब है, लेकिन बर्दे भी इनको आइफून ही चाहिए, मौ इनका सेकेंड हैंड चार्जर की पिन वाला भी ना हो, लेकिन सेटेड़ी को इनको डेड़ी मिल्क चाहिए, हर संडे इनको पारलर जाने मेंदी लगवाने, इनसे बाप का काम पूचे तो कहती हैं कि हमारे अबे का मसाज सेंटर है, जबके असलियत में पेयो उनका मालशी होते हैं, तेरा सब दिमाग खराब है, हाँ, अजचा, बंदी तेरी खराब होगी, मैं बंदी बहुत अच्छी है, इसकी मुझे एक बात अच्छी लगी है कि इसने ना वो वली बक्तोगी नहीं लगाई अर बार हग ना जुरूडी नहीं होता, अरीका मान जाओ ना, प्लीज अरीका, तुमने मुझे फोन ही क्यों किया है, मैं जननत मिर्लेक सब नहीं वीडियो बनाओगा, प्लीज मरी बात महादाव ना, प्लीज मुझे तुम मुझे तुमाई एक इसने नहीं चाहिए, ऐसे लोगो किसी बच्ची का रिप्लाय आजाए, इसे ही अपनी घरवालों के सामने चोड़े हो जाते हैं, और बच्ची के सामने इन्हें अपना अब्बू चेंज करने में मिंट नहीं लगता, एक दिन नवाज श्रीफ इनका बूत है, एक दिन मलेक रियास, एक दिन धोनी, एक दिन विरात को ली, और पांचवे दिन ट्रम्प, लेकिन अंदर बैट के बच्चियों से डील कर रहा होते हैं कि अपने दोनों भाईयों को को कि मेरी एक घंटा मार लेना, बद्रे में तुम्हें मेरी वीडियो में आने दे, दोस्तों, इस वीडियो में कुछ ऐसा है, जो आप का हूँ सकता है, तलाश करें, और मुझे जल्दी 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 इंस्टाग्राम पर फॉलो कीजिए, ताके आप भी एजीत पाएं। इस तरह भाई साब ने कॉमेंट डिसेबल की हैं, कुछ तो घरबर है दिया, और तेरा सिरफ दमाग खराब है, काका मैं बंदा ही खराब है। अबे वो लड़का है, उसकी पाइनों है भाई, और अगला बंदा उसको फारिंग कर रहा है, पारिंग करने के बाद चाट भी रहा है। काका, मैं बंदा ही खराब है। कर रही है, नो नो वाले बच्चे को फिंग रिंग करवा दीप मैं, ना कि वो गेंज इसकी विज़ा से कोई नुकसान हुआ ही नहीं है। अगर वीडियो पसंदा ही तो लाइक मारो और सब्सक्राइब करो या, टू मिलियन करवाओ, गर्मी जरी पार्ट फाइव नकालना है भाई, अब अगर इस वीडियो पर दो लाक लाइक हो गए ना, अगर हो गए, तो मैं यह वाली बक्ताती डालूँगा वो भी टिक टॉक लाइक और सब्सक्राइब और वैसे भी अपनी डकी बाई टीम ने डिसाइड किये कि आज की वीडियो पर हर लाइक मारने वाले के लिए निचे मजा उपर भाई मेरे वीडियो में गलत कि मैंन मत कीजिया अरे बाई बाई समझ के बोर रहा हूं मैं आर बहुत ही शानदार बाई बनाए भी डखी बाई ने मज़ा दिला दिया मेरे को लगा था कि इंडिया में बैसे नहीं पर भाई पाकिस्तान में बाई बहुत कतनाख सा सुरूर की स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तब बहुत ही बनाकर लग रहा था और जो एंड वाला बन्दा तो बहुत ही ने कि बहुत सांदर वीडियो बहुत पसंद आई और भात सही है और बात सही है कि वह से बहुत बहुत बेटार रही तो और वीडियो पहुत शांदर थी बहुत सार अच्छे बनाने वाले को इलिए प्लेटफॉर्म है वीडियो बहुत शांदर थी मुझे बहुत पसंद आई अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना शेर करना कमेंट करना और चैनल को सब्ट्राइब करना ना भूले तो मिलते अगरे वीडियो तब तक के लिए ठेक है